दोस्तों, आज मैं आपके लिए Power BI का एक ट्रिक लेके आ गया हूं जिसके अंदर आप नंबर्स और percentage एक ही graph के अंदर शो कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले हम क्या करते हैं, हम एक अपना नॉर्मल Power BI ओपन कर लेते हैं। अब मैं एक डिफॉल्ट एक्सेल लेके आता हूं, एक्सेल को अपलोड करता हूं जिसके थ्रू हम विजुअलाइजेशन बनाएंगे। ये एक्सेल आपको चाहिए प्रैक्टिस के लिए, नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, आप वहां से जाकर डाउनलोड करके मेरे साथ साथ प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो हमें क्या करना है, हमें गेट एक्सेल में क्लिक करना है, जो कि बिल्कुल ये रहा, नहीं तो आप ऊपर से गेट एक्सेल करके एक्सेल में भी क्लिक कर सकते हैं। मेरा जो ये फाइल है मेरे डेस्कटॉप में सेव है, जिसका नेम है सैंपल फाइल, जो कि Power BI की है। मैंने क्लिक किया, ओपन किया और मेरी फाइल यहाँ पे अपलोड हो गई। ये दिखा रहा है क्योंकि इसमें एक ही शीट है, मैंने शीट वन में क्लिक कर दिया। अब इसने मुझे शीट वन के अंदर जो भी डेटा है वो यहाँ पे दिखा दिया। मैं इसे लोड करता हूं अभी के लिए। जैसे ही मैंने लोड किया, अब आप देखेंगे यहाँ पे कुछ चेंज दिखेगा आपको। जैसे ही मैंने लोड किया, यहाँ पे आप देखिए शीट वन में कॉलम नेम, कॉलम वन और कॉलम टू दिखा रहा है। तो मुझे ये चेंज करना है। इसके लिए आपको क्या करना है, आप होम में जाइए, ट्रांसफॉर्म डेटा में जाइए। ये बिल्कुल न्यू वर्जन है Power BI का, आप लोग जाके वेबसाइट से डाउनलोड कर सकते हैं, आपके पास भी सेम ऐसा ही व्यू आ जाएगा। ट्रांसफॉर्म डेटा में जाइए, ट्रांसफॉर्म डेटा में जैसे ही आप विजिट करेंगे, यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे मुझे कंट्री और 2020 जो है वो फर्स्ट रो में दिख रहा है दोनों के। तो अब मुझे इन्हें हेडर बनाना है। हेडर के लिए आपको होम में क्लिक करना है, use first row as a header. ये देखिए आपने इसमें क्लिक करना है तो ऑटोमेटिकली जो मेरी कंट्री और 2020 थी ये हेडर में कन्वर्ट हो गई। बस इसमें मेरा इतना सा ही काम था। अब मैं एक्सट्रीम लेफ्ट में आता हूं, इसको क्लोज एंड अप्लाई करता हूं और मैं अपने Power BI के पेज में वापस आ गया हूं। अब मैं एक विजुअलाइजेशन लेके आता हूं। फॉर एन एग्जाम्पल मुझे एक नॉर्मल स्कैटर चार्ट लेके आना है। मैंने स्कैटर चार्ट को क्लिक किया, मैं इसे बड़ा कर देता हूं ताकि आपको अच्छी तरह व्यू आए। ओके, तो अब मैं अगर स्कैटर चार्ट में अपना कंट्री ड्रैग करता हूं एक्सेस में, और जो 2020 जो वैल्यू है वो मैं ड्रैग करता हूं वैल्यूज में, तो ये देखिए ये कुछ इस तरीके से वैल्यू दे रहे हैं जिसमें अभी मेरे नंबर्स भी पॉपुलेट नहीं हो रहे। नंबर्स पॉपुलेट करने के लिए आपको फॉर्मेट में जाना है, बिल्कुल यहाँ पे फॉर्मेट में क्लिक करना। अब यहाँ पे आप डेटा लेबल जो है डेटा लेबल को ऑन कर दो। जैसे आप डेटा लेबल को ऑन कर दोगे आप देख पाओगे सबके ऊपर आपको नंबर्स दिखने लग गए हैं, जो कि ये रहे बिल्कुल ऐसे। तो ये नंबर्स तो हम पॉपुलेट करवा दिया। अब हमें इसमें percentage भी चाहिए, तो percentage लाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, देखिए एक होता है स्कैटर चार्ट जो कि ये रहा। अब आप इसमें कोई भी चार्ट चेंज कर लो, सबसे पहले आपके percentage और नंबर एक साथ नहीं आ सकते। जैसे मैं सेकंड थर्ड वाला चार्ट सेलेक्ट करता हूं, ये देखिए नंबर्स ही डिस्प्ले हो रहा है।
अब मैं फोर्थ वाला सिलेक्ट करता हूँ, ये देखिए नंबर्स ही डिस्प्ले हो रहा है। अब मैं फिफ्थ सिलेक्ट करता हूँ, देखिए फिर से नंबर्स ही डिस्प्ले होंगे, या तो अगर नंबर्स रिमूव हो गए हैं तो यहाँ पे percentage डिस्प्ले होने लग जाएगा। मैं सिक्स्थ वाला सिलेक्ट करता हूँ, फिर से नंबर्स रिमूव हो गए हैं, सिर्फ मुझे साइड में percentage दिख रहे हैं। तो इसका मतलब ये वाले चार्ट तो मेरे काम के नहीं है। तो मैं एक काम करता हूँ, यहाँ पे एक स्कैटर चार्ट है, बिल्कुल ये रहा। अब इसी के सिमिलर एक और चार्ट है हमारे पास जो कि ये रहा। अब दोनों में डिफरेंस क्या है? दोनों में डिफरेंस है, अगर मैं स्कैटर चार्ट को सिलेक्ट करता हूं, अब मैं लाइन एंड स्कैटर चार्ट को सिलेक्ट करता हूं तो डिफरेंस देखिए, यहाँ पे लाइन वैल्यू भी आ जाती है, बट अगर मैं फिर से स्कैटर चार्ट को सिलेक्ट करता हूं वहां लाइन वैल्यू हट जाती है। तो क्यों ना हम ये वाला चार्ट सिलेक्ट करें और अब इसमें कोई ट्वीक्स करें ताकि हमारे percentage भी साथ में आ जाए। ओके, तो अब मैंने लाइन एंड स्कैटर चार्ट को सिलेक्ट कर लिया जो कि ये रहा। अब आपको क्या करना है, अब आपको सिंपल ये जो 2020 की वैल्यू है इसको फिर से पिक करके आपको लाइन वैल्यू में ड्रॉप कर देना है। ये देखिए मैंने इसे पिक किया और मैंने वापस लाइन वैल्यू में ड्रॉप कर दिया। तो यहाँ पे मेरे फिर से नंबर्स आने लग गए हैं, यहाँ पे कुछ नंबर्स देख पा रहे हैं और लाइन भी आने लग गया है। तो सबसे पहले तो मैं इन नंबर्स को percentage में कन्वर्ट कर देता हूँ। कैसे? मैं इसी लाइन वैल्यू में जाता हूँ जहाँ पे मैंने 2020 की वैल्यू ड्रैग करी है, उसमें मैं ड्रॉप डाउन में क्लिक करता हूं, सबसे नीचे आता हूं शो वैल्यू एज। अब नो कैलकुलेशन लिखा हुआ है, सेकंड लिखा हुआ है percentage ऑफ ग्रैंड टोटल। अब मैं percentage ऑफ ग्रैंड टोटल में क्लिक कर देता हूं तो मुझे यहाँ पे percentage विजिबल होने लग गया है। अब percentage मुझे यहाँ पे विजिबल होने लग गया है। मैंने कहा जी ठीक है। अब मैं एक काम करता हूँ, इसको थोड़ा सा फॉर्मेटिंग कर देता हूँ ताकि लाइन वाइन सारा हट जाए और ये percentage और नंबर्स मेरे ऊपर नीचे हो जाए ताकि विजिबिलिटी बहुत अच्छी हो जाए। ओके, तो मैं क्या करता हूं, मैं अपने फॉर्मेट में चलता हूं। ये रहा मेरा फॉर्मेट, मैंने इसमें क्लिक किया, मैं फॉर्मेट में आ गया और इसके बाद मैं यहाँ पे सबसे पहले तो शेप्स में जाऊंगा। ये रहा मेरा शेप्स, मैं शेप्स में ड्रॉप डाउन में क्लिक किया। ये जो स्ट्रोक विड्थ है आपको इसमें स्ट्रोक विड्थ को कम कर देना है। मैं जैसे कम करूंगा तो वो लाइन जो है ना वो गायब हो जाएगी। तो यहाँ पे मैंने लाइन तो गायब कर दी। ओके, जो मेरा पहला काम था। सेकेंडली जो मेरा काम है, मैं डेटा लेबल में जाता हूं, इनका जो सबसे ऊपर जो कलर है इनको मैं डार्क ब्लैक कर देता हूं ताकि विजिबिलिटी और ज्यादा अच्छी हो। मैंने इनको ब्लैक कर दिया तो ये देखिए विजिबिलिटी और अच्छी हो गई। अब मैं डेटा लेबल में ही मैं स्क्रॉल करता हूं थोड़ा। अब यहाँ पे आते हैं पोजीशन में। मैं पोजीशन में आ गया, मैंने इसके ड्रॉप डाउन में क्लिक किया, मैंने इनसाइड बेस सिलेक्ट कर दिया। तो अब क्या हुआ, मेरे सारे जो भी नंबर्स हैं वो नीचे अलाइन हो गए, जो भी मेरे ग्राफ्स या जो भी percentage हैं graph के वो सारे ऊपर अलाइन हो गए। मतलब अब मुझे थोड़ी अच्छी व्यू आने लग गई। मैंने कहा ठीक है। अब मैं क्या कर रहा हूं, इनकी जो ट्रांसपेरेंसी है ये रही सेम इसी में, क्योंकि इसका ट्रांसपेरेंसी ये देखिए, ये जो नंबर्स है इनके साइड में बैकग्राउंड भी दिख रहा है आपको। तो मैं बैकग्राउंड को निल कर देता हूं, ट्रांसपेरेंसी को मैं 100% कर देता हूं, तो ये बैकग्राउंड निल हो गया है।
अगर आपको बैकग्राउंड चाहिए तो आप इसे बढ़ा सकते हैं, नहीं चाहिए तो ये भी ठीक है। तो यहाँ पे मेरे percentage ऊपर है, मेरे नंबर्स बिल्कुल नीचे आ चुके हैं। अब मैं इसको क्लोज करता हूँ। अब मैं वापस अपने फर्स्ट फील्ड कॉलम में जाता हूँ, जो कि बिल्कुल ये रहा। मैं फील्ड कॉलम में आ गया। अब इनका थोड़ा सा मैं इनमें कॉलम सीरीज भी डाल देता हूँ। कॉलम सीरीज में क्या करता हूँ, फिर से मैं 2020 को ड्रैग करता हूँ, मैं कॉलम सीरीज में ड्रॉप करता हूँ। तो ये देखिए यहाँ पे मेरे डेटा प्रेजेंट हो गया है, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है, जिसमें मैं अपने क्लाइंट को percentage भी दिखा सकता हूँ, साथ ही साथ उसके नंबर्स भी दिखा सकता हूँ। बहुत ही अच्छा व्यू आ चुका है। आप ट्रस्ट मी गाइस, कोई भी graph आप सेलेक्ट कर लीजिए Power BI के विजुअलाइजेशन में आपको percentage और नंबर एक साथ बिल्कुल नहीं मिलेंगे। आप चाहे तो इनके स्ट्रक्चर चेंज कर सकते हैं, चाहे तो इनके फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं, जो भी आपको पसंद हो आप उस तरीके से फॉर्मेट में जाके इनकी डिजाइनिंग कर सकते हैं। तो आशा करता हूं दोस्तों आप लोगों को वीडियो पसंद आ गई होगी। पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करना, इस चैनल में बने रहना और इस वीडियो को शेयर करना, क्योंकि शेयर करने से आपको भी नॉलेज मिलेगी और जिनको चाहिए एक्चुअल में उनको भी नॉलेज मिलेगी। तो होपफुली शेयर करना और अपने कमेंट्स देना मत भूलना ये वीडियो आपको कैसी लगी। चलिए दोस्तों, बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद।